ओम श्री गणेशाय नमः। नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। आ गई वो घड़ी जिसका करते हैं हम सभी इंतजार। जी हाँ, आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। 1 अगस्त 2024 से आपको पोटली की पेमेंट जमा करानी है, लेकिन रुक जाओ, जाने की जरूरत नहीं है। इसकी तीन चार कंडीशंस हैं, वो समझ लीजिए। पहले तो जो नंबर नीचे दिए गए हैं, इन नंबरों पर आप कॉल करेंगे, वीडियो कॉल करेंगे, मेरे ऑफिस को देखेंगे, अगर ऑफिस में मैं हूं तो मुझे देखेंगे। ऑफिस देखने के बाद जब आपको कंफर्म हो जाए कि डॉक्टर वाई राखी का ऑफिस है, तभी आप पेमेंट करेंगे। अगर दूसरी साइड से नंबरों पर कोई आपको कहता है कि नहीं अभी हम ऑफिस में नहीं है, आप पेमेंट जमा करा दीजिए, आप डरिए मत, ये डॉक्टर वाई राखी का ही ऑफिस है, मेरी आवाज बनाकर अगर आपसे कोई बात करने की भी कोशिश करता है तो आप कहो यही बात आप वीडियो कॉल पे कर लो अगर आप राखी मैम हो। जब तक आपको ये कंफर्म ना हो कि आप सही जगह पर पेमेंट जमा करा रहे हैं, जब तक आप पेमेंट जमा नहीं कराइए, पहली बात। दूसरी बात, पेमेंट जमा कराने के बाद या पेटीएम करने के बाद या गूगल पे करने के बाद उसका स्क्रीनशॉट खींचकर हमें किसी एक मोबाइल नंबर पर भेजें। हमारे ऑफिस के 6-7 मोबाइल नंबर हैं, आपसे मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है, अगर आप 6-7 मोबाइल नंबरों पर अपने स्क्रीनशॉट को एक ही को बार-बार भेजेंगे तो जितनी पोटली आपके पास जाएगी उतनी पेमेंट आपको करनी पड़ेगी, इसलिए ऐसा ना करें। हम एक ही जगह पूजा कराएंगे तो वो आपके लिए ज्यादा फलीभूत होगा। हम 6 पोटलियों में अलग-अलग जगह आपके लिए पूजा कराएंगे तो आप ही की किस्मत बट जाएगी, तो ऐसा बिल्कुल ना करें। 1 अगस्त 2024 से पोटली की पेमेंट कराएं, प्लस अपना पूरा एड्रेस लिखें। एड्रेस के साथ आप अपना घर के आसपास का कोई लैंडमार्क जरूर लिखें। साथ में अगर आप किसी विलेज से हैं, विलेज के आसपास कौन सा पोस्ट ऑफिस लगता है, कौन सा गांव लगता है, इसके विषय में भी आप हमें जरूर बताएं। और पोटली पहुंचने के बाद भी हमें इन्फॉर्म जरूर करें। पोटली पहुंचने के बाद उसे आपको खोलना नहीं है। पोटली आपके पास सितंबर से भेजनी मैं शुरू करूंगी, सितंबर अक्टूबर में आपके पास पहुंच जाएगी और आपको उसे खोलना है धनतेरस वाले दिन। वो सारी वीडियो आपको सेकंड मेरी मिल जाएगी। फिलहाल 1 अगस्त 2024 से आप पोटली की पेमेंट करवाना शुरू कर दीजिए, लेकिन वीडियो कॉल में देखने के बाद कमेंट्स में Jai mata di. अपनी जिंदगी के एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, जो अकेले चलते हैं बड़ी तेजी से आगे बढ़ते हैं, जो मुड़कर किसी का साथ लेकर चलते हैं बार-बार पीछे ही देखना पड़ता है। लोगों के मूड के हिसाब से अपनी जिंदगी को चलना पड़ता है। नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी होस्ट दोस्त डॉक्टर वाई राखी। कैसे हैं आप? आपका दिन बहुत शुभ हो, मंगलमय हो, आपकी हर मनोकामना पूर्ण हो, माता रानी की असीम कृपा आप पर हो।
जिंदगी में सुख आपको मिले, आपको खुशियां मिले, बाहर आए, ओए हुए आप जो सोचे वो चलकर आपके पास आए। जय श्री राम, सुबह की राम राम। कैसा है मेरा ये संसार? पर मेरा ये संसार बढ़ क्यों नहीं रहा? क्या आपको मेरी वीडियोस पसंद नहीं आ रही हैं? क्या आपको मेरा काम पसंद नहीं आ रहा है? आप लोग मुझे क्यों सिर्फ इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं? क्यों मेरे इंस्टाग्राम के सब्सक्राइबर्स बढ़ रहे हैं और यूट्यूब के नहीं बढ़ रहे हैं? अगर आप मुझसे कुछ कहना चाहते तो करें। मैंने बहुत मेहनत करी और हमें अपने इस संसार को बढ़ाना है जिसमें आप ढीले बैठ चुके हैं। आप सच में मुझे अपनी माँ मानते हैं, फॉलो करते हैं, तो अभी इसी वक्त मेरी इन वीडियोस को और 10-15 और वीडियोस को उठाकर अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में ऐड करिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक हमारा ये संसार बढ़े। आप क्या चाहते हैं हमारा ये संसार 1 करोड़ का ना हो? हमारा ये संसार एक दिन 1 करोड़ का जरूर होगा। और अगर हमारा ये संसार 1 करोड़ का हो, उसके लिए हमें भगवान से प्रार्थना करनी होगी, बहुत मेहनत करनी होगी। और मेरा काम है वीडियोस बनाना, आपके साथ शेयर करना, और आपका काम है कि मेरी वीडियोस को शेयर कर कर उसमें Jai mata di जरूर लिखना, क्योंकि माता रानी का चैनल है, ये हमारा चैनल नहीं है। जो माँ को आगे बढ़ाएगा माता रानी उससे बढ़ाएगी। अब आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ, ग्यारह ग्यारह बज गए हैं। ग्यारह ग्यारह का मतलब होता है, ये देखिए, हम लोग अपनी आंखें बंद करके 1 मिनट के लिए विश मांगेंगे। भले ही जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे हैं उस टाइम ग्यारह ग्यारह नहीं है, लेकिन इस वक्त इस वीडियोस की एनर्जीज ग्यारह ग्यारह है। So just cross your fingers and just say your wish. हे माता रानी, हमारा चैनल 1 करोड़ का हो जाए। यूनिवर्स, हमें चारों तरफ से तरक्की मिल रही है, हमारे किए गए उपायों से लोगों का बहुत भला हो रहा है, चारों तरफ से खुशियां आ रही हैं। I am top of the world, मैं बहुत खूबसूरत हूँ, बहुत स्वस्थ हूँ, भगवान की असीम कृपा है। चारों तरफ से इस वक्त जो ये वीडियो देख रहे हैं उनके ऊपर यूनिवर्स आपकी अति कृपा है और दौलत की बारिश हो रही है, उनका मूड अच्छा है, उनका परिवार अच्छा है, उनकी हर मनोकामना पूर्ण हो रही है। यूनिवर्स आप हमारे साथ हैं। तो इस तरह से अपनी विश को सुबह के ग्यारह बज के ग्यारह मिनट पे और रात को ग्यारह बज के ग्यारह मिनट पर मांगने से आपकी मनोकामना पूर्ण होती है। तो पहला उपाय तो ये बता दिए। चलिए कार्यक्रम की शुरुआत हमेशा की तरह बिलीव इन कर्मा। suryauday से पहले हमें उठना चाहिए। कुछ जर्नल उपाय आपको बता रही हूँ जिसे अपनी जिंदगी में अपने 2024 और 25 में अपना लिया, क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं जो हमारे नए परिवार का हिस्सा बने हैं और ये उपाय मैं लाखों बार बता चुकी हूँ, लेकिन उनको बताना बहुत जरूरी है। सुबह सुबह जल्दी उठें, suryauday से पहले उठें और उठते ही अपने घर के सारे खिड़की दरवाजे खोलें, घर में सुगंधित अगरबत्ती लगाएं, नहाने के पानी में गंगा जल या गुलाब जल या गोमूत्र मिलाकर ही स्नान करें। उसके बाद आप कोशिश करें कि काले नीले कपड़ों से थोड़ा दूर रहें, किसी पार्टी फंक्शन में जा रहे हैं तो पहने, लेकिन कोशिश करें कि ना तो काले कपड़े किसी को भेंट स्वरूप दें, ना ग्रे कलर के कपड़े किसी को भेंट स्वरूप दें, ना किसी से ले। प्रत्येक बृहस्पतिवार को पीले वस्त्र पहनना शुरू कीजिए और अपने घर में प्रत्येक बृहस्पतिवार को बेसन का चीला, बेसन का हलवा या कड़ी चावल बनाना शुरू करिए। प्रत्येक मंगलवार को हनुमान जी की पूजा करनी शुरू करिए। ये जनरल उपाय हैं और इससे आपको अपनी जिंदगी में जबरदस्त फर्क दिखाई देगा।
हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाना, हनुमान चालीसा, संकट मोचन, बजरंग बाण पढ़ना बेहद ही शुभ है। शुक्रवार वाले दिन देवी माँ की पूजा करें और शुक्रवार वाले दिन अपने दोनों हाथों की हथेलियों पर हमारा मैजिक ऑयल जरूर लगाएं। और अगर अभी तक आपने हमारे उस मैजिक ऑयल को नहीं मंगाया तो उस मैजिक ऑयल को मंगाएं। उस ऑयल को लगाने से आपके पास धन का आगमन होगा। आप अपने हाथों में इत्र भी लगा सकते हैं। घर में तुलसी के पौधे को सुबह जल देना चाहिए और शाम के टाइम उस पर दिया जरूर जलना चाहिए। घर में छोटे से शिवलिंग के पारे की स्थापना करें और उस पर जल अर्पण जरूर करें नियमित रूप से। इससे आपके घर में नकारात्मकता दूर होती है। प्रत्येक पूर्णिमा को चंद्रमा की पूजा करें और उनके उनको दूध का अर्क अभिषेक करें, साथ साथ खीर का भोग लगाकर वो खीर परिवार वालों को खिलाएं। प्रत्येक अमावस्या को पितरों के नाम का तर्पण करना चाहिए। पितरों के नाम के पनीर के छोटे छोटे टुकड़े करके उसमें चीनी मिलाकर हमें कौवों को खिलाना चाहिए। नियमित रूप से हमें सूरज को जल देते वक्त गायत्री मंत्र का जाप करना चाहिए। इससे हमारे घर के, हमारे जीवन में जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा है वो खत्म होती है। अपने गुरु, अपने टीचर्स, अपने माता पिता, अपने घर में आए हुए अतिथियों का सम्मान करना चाहिए। और सबसे बड़ी बात, आपके घर में कोई भी घड़ी रुकी हुई नहीं होनी चाहिए। आपके घर के दरवाजों को बंद और खोलते वक्त किसी भी तरह का उनमें से आवाज नहीं आनी चाहिए। आपकी घर की नालियां नहीं रुकी हुई होनी चाहिए। आपके घर का हमेशा बिखरा बिखरा गंदा नहीं होना चाहिए। आपको हफ्ते में एक बार अपने फ्रिज को साफ करना चाहिए। हर दो दिन में आपको अपने घर की चादर को बदलना चाहिए। हर दूसरे दिन अपने नहाने के तौलिए को धोने में डालना चाहिए। एक कपड़े को दोबारा नहीं पहनना चाहिए। घर की जो घंटी है, मेन डोर की जो बेल है जिससे बजाकर आप घर के अंदर आते हैं, वो बेल कभी खराब नहीं होनी चाहिए, वो अवश्य बजनी चाहिए। आपके घर में पितरों की तस्वीर केवल और केवल दक्षिण की दीवार पर होनी चाहिए। आपके घर के अंदर पितरों की तस्वीर जरूर होनी चाहिए, लेकिन मंदिर या आपके बेडरूम के अंदर पितरों की तस्वीर कभी भी नहीं हो सकती। ये कुछ जनरल उपाय हैं जिन्हें आप करें तो आपके जीवन में बहुत फर्क पड़ेगा। आपके घर में शम्मी का पौधा, आपके घर में तुलसी का पौधा, आपके घर के अंदर जो है इन पौधों के आगे बेल का पौधा, इनमें दिए जरूर जलने चाहिए, इनमें जल जरूर देना चाहिए। अपने घर के आंगन को रोज शाम को साफ करके मेन डोर पर दो अगरबत्ती जलानी चाहिए। आपके घर का जो मेन डोर है जिसमें से आप एंटर करते हैं अंदर, उसमें एक बल्ब लगा कर रखें जो दिन रात सुबह शाम जलता रहे। एलईडी का बल्ब लगाए। जब भी आपके घर में नकारात्मकता होगी, कोई नेगेटिव एनर्जी आपके घर में प्रवेश करेगी, वो बल्ब अपने आप फ्यूज हो जाएगा। इनफैक्ट उसे दिन में भी जला के रखें, क्योंकि हम जिस तरह से अब सोसाइटीज में रहते हैं, अंदर ही अंदर सोसाइटीज के अंदर ब्लॉक्स होते हैं, तो वहां पर भी अंधेरा सा दिखाई देता है। रात को लाइट जलती है तो प्रकाश हो जाता है, पर दिन में भी आप वहां पर एक बल्ब जला के रखें और आप उसका कोई स्विच ना रखें, बस वो सीधा डायरेक्ट बल्ब जला के रखें। जब बल्ब खराब हो जाए उसे जरूर बदले। आप कभी किसी को घड़ी गिफ्ट में ना दें, किसी से घड़ी गिफ्ट में ना लें। आप कोशिश करें कि अपने घर में गुलाब जल का पोछा हर शुक्रवार को जरूर लगाएं, जिससे आप दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करते हैं और लाइफ में आप सक्सेस आते हैं। घर में, आपके घर में अतिथियों का आना अनिवार्य है। आप किसी के घर अतिथि बनकर जरूर जाएं, एक बात हमेशा याद रखिए, अगर आपके घर में कोई अतिथि बनकर नहीं आता तो वो घर शमशान घाट के बराबर है। आपको कोई अपने घर नहीं बुलाता तो ये जिंदगी बेकार है। इसलिए घर में हंसी टटोले, दुख सुख, खुशियां, दोस्त यार, रिश्तेदार, बहनें जरूर आनी जानी चाहिए, क्योंकि याद रखिए जिसकी घर की बेटी खुश उसका सब कुछ खुश। तो कोशिश करिए अपनी बेटी को समय समय पर आप अपने घर के अंदर लंच पे, डिनर पर इनवाइट करें और आपकी बहू भी आपसे बहुत खुश हो। किचन के अंदर खाना बनाते वक्त घर का मे की मेड हो या आप, आप खुद स्वयं खाना बना रहे हो, झगड़े नहीं होने चाहिए। जो लोग घर में खाना बनाते वक्त झगड़े करते हैं, वही खाना, वही एनर्जी सबके मुंह में जाती है और वहीं से लोगों का गुस्सेल नेचर बन जाता है, झगड़े वाला नेचर बन जाता है और झगड़े होने शुरू हो जाते हैं। चंद इन बातों का ध्यान रखें और अपने जीवन में परिवर्तन देखिए। मुझे Facebook, Instagram, believe in Karma, five minute story पर फॉलो जरूर कीजिए। अपना प्यार वहां भी जरूर दीजिए और कोशिश कीजिए कि कमेंट्स में सिर्फ Jai mata di लिखें। और एक बात हमेशा याद रखें कि हमारे फॉलोअर्स बढ़ नहीं रहे हैं। आप लोग मुझे यूट्यूब पर देखने की जगह इंस्टाग्राम पर ज्यादा देख रहे हैं तो मुझे यूट्यूब पर भी फॉलो करें। कमेंट्स में Jai mata di. आपका दिन शुभ और मंगलमय हो।